क्लाउड मिंट कलर का होने वाला है ये, grade d का सैमसंग S20 FE 8 GB 128 GB 6200 का। ओ भाई साहब, कंडीशन देख रहे हो गाइस फ़ोन की, एकदम क्लीन। तो देख सकते हो आप लोग, वायरलेस चार्जिंग चल रही है, कोई भी इशू नहीं है, फास्ट चार्जिंग लिखा हुआ आ रहा है। तो हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। तो आज मैं एक Unboxing करने वाला हूँ एक ऑर्डर की, जो कि मैंने ऑर्डर किया था cashify supersale से, और इसमें होने वाला है सैमसंग गैलेक्सी S20 FE 8 GB 128 GB grade D का होने वाला है ये, और इसकी प्राइस होने वाली है 6200 रुपये, जैसे कि आप लोग बॉक्स पे भी देख सकते हैं। और grade d में डिस्प्ले और बैक पैनल का रिस्क होता है। तो अभी मैं अनबॉक्स करके दिखाऊंगा आप लोगों को, दिखाऊंगा कि इसकी कंडीशन कैसी होगी। और अगर आप लोगों को मुझसे ऑर्डर कराना है, जल्दी जल्दी से मुझसे कॉन्टैक्ट कर लीजिए, और मैं आप लोगों के लिए भी ऑर्डर कर दूंगा cashify supersale से। टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लेना गाइस आप लोग मेरा ऐसी ऐसी डील्स के लिए और डेली अपडेट्स के लिए। तो अभी इसको अनबॉक्स करता हूँ मैं जल्दी से और आप लोगों को दिखाता हूँ कि इसकी कंडीशन कैसी होने वाली है। तो फ़ोन को मैंने अनबॉक्स कर दिया। बिल पे आप लोग देख सकते हैं क्लाउड मिंट कलर का होने वाला है ये, grade d का सैमसंग S20 FE 8 GB 128 GB 6200 का। तो बिल आप लोगों ने देख लिया गाइस। अभी मैं इसको बिल्कुल साइड में रखता हूँ और फ़ोन को दिखा देता हूँ आप लोगों को। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं बबल रैप में फ़ोन है अभी, और क्लाउड मिंट का कलर का होने वाला है ये, और सील और बारकोड लगी हुई है फ़ोन के ऊपर। मेरे मतलब फ़ोन देखते हैं कैसा होने वाला है ये अभी। ओ भाई साहब, कंडीशन देख रहे हो गाइस फ़ोन की, एकदम क्लीन। और ये भाई साहब डिस्प्ले एकदम ओरिजिनल, कोई क्रैक नहीं। ओ हो हो, एकदम न्यू कंडीशन गाइस, मज़े आ गए इसको देख कर तो मज़े आ गए। अभी मैं इसको अनबॉक्स करता हूँ, मतलब इसको ऑन करता हूँ, फिर आप लोगों को दिखाता हूँ। तो गाइस फ़ोन को ऑन करने से पहले मैं आप लोगों को इसकी कंडीशन दिखा देता हूँ कि इसकी कंडीशन कैसी होने वाली है। और अभी देख सकते हो आप लोग कैमरा की साइड से देख सकते हो, थोड़े बहुत मुझे स्क्रैच दिख रहे हैं, और एक ये लंबा सा स्क्रैच है, पता नहीं क्या है, निशान लगा हुआ है। मैं मिटाने की कोशिश कर रहा हूँ तो मिट तो रहा नहीं है, तो शायद स्क्रैच ही होगा। तो अभी आप लोग देख सकते हो साइड से भी एकदम क्लीन कंडीशन है, एकदम क्लीन चमक रहा है फ़ोन एकदम। और इस साइड से भी आप लोग कंडीशन देख सकते हो, एकदम क्लीन कंडीशन है। सिम ट्रे इसके ऊपर होती है, तो सिम ट्रे की साइड से भी कंडीशन ओके है। और ये थोड़े बहुत निशान लगे हुए हैं, शायद सील और बारकोड के निशान है। आगे से आप लोग कंडीशन देख सकते हो, डिस्प्ले इसकी ओरिजिनल होगी। डिस्प्ले आप लोग खुद देखकर बता सकते हो कि डिस्प्ले इसकी ओरिजिनल होने वाली है। बाकी फ़ोन तो पूरा ओके लग रहा है मुझे। अभी इसको ऑन करके देखता हूँ मैं और दिखाता हूँ आप लोगों को कि इसकी कंडीशन कैसी होने वाली है।
तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं गाइस, फ़ोन की कंडीशन और फ़ोन की डिस्प्ले तो एकदम मक्खन दिख रही है, कोई भी स्क्रैच नहीं है, मतलब एक भी सिंगल स्क्रैच नहीं है फ़ोन की डिस्प्ले पे, कोई भी डॉट नहीं है, कोई भी लाइन नहीं है। और ब्राइटनेस आप लोग देख सकते हो एकदम सुपर एमोलेड डिस्प्ले होती है ना, वही डिस्प्ले इसमें है, मतलब जो फैक्ट्री से आती है, कोई इसमें डिस्प्ले चेंज नहीं है, कोई इसमें डिस्प्ले लोकल नहीं लगी हुई, फ्लैश लाइट भी इसकी वर्क कर रही है। तो मतलब ओवरऑल कंडीशन तो मैं इसमें 10 में से 10 दूंगा। बाकी मुझे फंक्शनल डिफेक्ट का कुछ पता नहीं है। आप लोग देख सकते हो फ्रंट मतलब इसका volume up volume down button दोनों चल रहे हैं, पावर बटन तो इसका चलेगा ही क्योंकि उससे तो ऑन ही किया है। बाकी आप लोग देख सकते हो बैक कैमरा भी चल रहा है इसका, और फ़ोटो लेके देख लेता हूँ मैं अभी एक। और देख सकते हो आप लोग फ़ोटो एकदम मतलब क्लीन आई है, कोई भी मतलब ऐसा ब्लर नहीं दिख रहा मुझे फ़ोटो के अंदर। और फ्रंट कैमरा से एक मैं फ़ोटो ले लेता हूँ अपनी। तो देख सकते हो आप लोग अभी मैंने फ़ोटो ले ली है, यहाँ से क्लिक नहीं हो रहा, शायद ये सील की वजह से क्लिक नहीं हो रहा है। तो अभी मैं इसके वीडियो बना लेता हूँ, एक बैक कैमरा से एक वीडियो बना के देख लेता हूँ कि इसमें वीडियो बनती है या फिर नहीं बनती है। तो वीडियो तो इसमें प्रॉपरली बन रही है, अभी सेव करके देख लेते हैं इसको। शायद ये जो सील लगी हुई है ना, इसे सील की वजह से सही से चल नहीं पा रहा है। तो सील को मैं अभी रिमूव भी नहीं कर सकता क्योंकि सील अगर मैं हटा दूंगा तो 48 आवर्स की रिटर्न पॉलिसी ख़त्म हो जाएगी। तो देख सकते हो आप लोग वीडियो भी प्रॉपर बनी है, कोई भी इशू नहीं है। और अभी मैं इसमें सेटिंग में जाके आप लोगों को दिखा देता हूँ कि इसमें मॉडल क्या होने वाला है। तो देख सकते हो आप लोग सैमसंग गैलेक्सी S20 FE और सॉफ्टवेयर वर्जन देख सकते हो आप लोग एंड्रॉयड वर्जन 13 पे चल रहा है, One UI 5.1 पे। और अभी मैं इसमें आप लोगों को वो चला के दिखा देता हूँ, स्पीकर चला के दिखा देता हूँ कि इसका स्पीकर वर्क कर रहा है या फिर नहीं। तो देख सकते हो आप लोग स्पीकर भी इसका वर्क कर रहा है, शायद आप लोगों को आवाज़ ना आए क्योंकि मैं अभी वॉइस रिकॉर्ड कर रहा हूँ। और गाइज़ अभी मैं आप लोगों को इसमें सिम भी लगा के दिखा देता हूँ कि इसमें सिम वर्क करता है या फिर नहीं, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि grade D में कोई फंक्शनल डिफेक्ट भी निकल जाए, और grade D में ओनली डिस्प्ले और बैक पैनल का रिस्क होता है, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि grade D में कोई फंक्शनल डिफेक्ट का रिस्क भी निकल जाए, जैसे स्पीकर, कैमरा, बैटरी, तो वो सब चेक करना पड़ता है। अगर कोई फंक्शनल डिफेक्ट आता है grade D में तो वो रिटर्न हो जाता है 48 आवर्स के अंदर। तो अभी मैंने इसमें सिम इंसर्ट कर दिया है और देखते हैं कि नेटवर्क आते हैं नहीं आते हैं। अब तक तो कोई नेटवर्क का साइन आया नहीं है, मैंने इंसर्ट कर दिया सिम। और अब आप लोग देख सकते हो कि सिम आ चुका है और सॉरी सेटिंग का मेन्यू भी ऑप्शन ओपन हो गया था और नेटवर्क भी आ चुके हैं। और अभी मैं इससे कॉल मिला के देख लूँगा कि इससे कॉल लगती है या नहीं लगती है। तो 198 पे मैं कॉल लगाऊंगा और दिखाता हूँ आप लोगों को इसकी कॉल लगती है फिर नहीं। तो देख सकते हो आप लोग कॉल लग चुकी है और कॉल उठ भी चुकी है। स्पीकर पे भी अच्छे से आवाज़ आ रही है, कोई भी इशू नहीं है, स्पीकर भी एकदम वर्क कर रहा है मक्खन की तरह। और गाइज़ अगर आप लोगों ने नोटिस किया होगा तो आप लोगों ने देखा होगा कि इसमें जो बीच में से हल्की सी टच नहीं चल रही है, बाकी पूरी फ़ोन की टच चल रही है, बस हल्की सी बीच में से टच नहीं चल रही है।
तो गाइस अभी मैं इसमें आप लोगों को वायरलेस चार्जिंग भी चेक करा दूंगा, क्योंकि S20 FE में वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट करती है और ये S20 FE 4G वाला वेरिएंट है। और अभी मैंने इसको वायरलेस चार्जर को चार्जिंग पे लगा दिया है, मतलब इसमें चार्जर इंसर्ट कर दिया है। और देखते हैं अभी, तो देख सकते हो आप लोग वायरलेस चार्जिंग चल रही है, कोई भी इशू नहीं है, फास्ट चार्जिंग लिखा हुआ आ रहा है। और दोबारा से रख के देख लेते हैं, दोबारा से भी आप लोग देख सकते हो कोई भी इशू नहीं है। ऐसा नहीं है कि कोई डिले हो रहा है या फिर कुछ ऐसा है कि कुछ लेट हो रहा है, कोई भी इशू नहीं है। और चार्जिंग भी अभी नॉर्मल भी देख लेते हैं, नॉर्मल चार्जिंग भी आप लोग देख सकते हो, नॉर्मल चार्जिंग भी हो रही है, फास्ट चार्जिंग लिखा हुआ आ रहा है। देख सकते हो आप लोग बैटरी के साइन पे चार्जिंग हो रही है। और अभी मैं इसमें आप लोगों को फिंगरप्रिंट लगा के दिखा देता हूँ कि इसमें फिंगरप्रिंट वर्क कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। तो आप लोग देख सकते हो गाइस फिंगरप्रिंट पूरा 100% सेट हो चुका है, कोई भी इशू नहीं आया फिंगरप्रिंट सेट करने में। अभी चला के देख लेते हैं कि चलता है या फिर नहीं चलता है। तो देख सकते हो आप लोग गाइस चल चुका है फिंगरप्रिंट, कोई भी इशू नहीं है, एकदम मक्खन की तरह चल रहा है। और इस फिंगर से लगा के दिखाऊंगा मैं आप लोगों को, तो इससे नहीं चलेगा, लेकिन जिससे मैंने लगाया था सिर्फ उससे ही चलेगा। तो मतलब डिस्प्ले इसकी ओरिजिनल है, फिंगरप्रिंट भी वर्किंग है, कोई भी इशू नहीं है। और अभी मैं इससे फेस लॉक लगा के दिखा देता हूँ आप लोगों को कि इसका फेस लॉक वर्क करता है या फिर नहीं करता है। तो फेस अनलॉक लग चुका है, फेस अनलॉक लगाने में कोई भी इशू नहीं आया। अभी चेक कर लेते हैं फेस अनलॉक चलता है फिर नहीं चलता है। तो देख सकते हैं आप लोग फेस अनलॉक चल चुका है, फेस अनलॉक में कोई भी इशू नहीं है। दोबारा से चला के देख लेते हैं, तो दोबारा से भी चल चुका है, दोबारा से भी कोई इशू नहीं है इसमें। बाकी फ़ोन तो मैं यही कहूँगा कि फ़ोन पूरा वर्किंग है, कोई भी इशू नहीं है, बस हल्की सी थोड़ी सी बीच में से टच नहीं चल रही है, उसका तो इतना बड़ा मतलब चलता है, इतना तो चलता है यार। 6000 रुपये में S20 FE मिल गया। और अगर आप लोगों को मुझसे ऑर्डर कराना है जल्दी जल्दी से मुझसे कॉन्टैक्ट कर लीजिए, और मैं आप लोगों के लिए भी ऑर्डर कर दूंगा cashify supersale से। टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन करने लगा था आप लोग मेरा ऐसे ऐसे डील्स के लिए और डेली अपडेट्स के लिए। और चैनल को सब्सक्राइब कर देना गाइस, वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट में बता देना मुझे अगली वीडियो किस फ़ोन में बनानी चाहिए। तो यही थी गाइस कुछ आज की अनबॉक्सिंग वीडियो, मिलते हैं गाइस किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।